आप सभी छोटे भाइयों बहनों का स्वागत है एक और इम्पोर्टेंट वीडियो में। मैं छोटा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि फ़र्स्ट सेमेस्टर का परीक्षा फॉर्म का डेट आज से स्टार्ट हो चुका है, जो लगभग 24 से 25 तारीख तक चलने वाला है। आप सभी को काफ़ी सारी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है क्योंकि आप लोग का फर्स्ट बार का ये सेमेस्टर एग्ज़ाम हो रहा है और आप लोग का नॉलेज अच्छी तरह से नहीं होगा किस प्रकार से चालान कटवाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना। तो इस वीडियो में हर चीज़ बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए ताकि आपको आगे की हर इन्फॉर्मेशन वीडियो मेरे द्वारा समय पर मिलते रहें। साथ में जितने भी आपके बैचमेट है, जहाँ जहाँ व्हाट्सअप ग्रुप बना के चलाते हो फर्स्ट सेमेस्टर को, वहाँ वहाँ शेयर कर दीजिएगा ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन मैं बताने वाला हूँ उन तक भी ये बात सही समय पर पहुँच सके। देखिए, आप सभी को मालूम है कि आप सभी का एग्ज़ाम फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। उसके लिए सबसे पहले चालान चाहिए, चालान के बाद एग्ज़ाम फॉर्म, उसके बाद में उसको प्रिंट करके अपने कॉलेज के एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट या फिर ऑफिस में जमा करना है। चलिए समझते हैं कि चालान कितना रुपये का होगा, कहाँ से कटवाना आपको, उसके बदले में क्या-क्या फिल करना है। ठीक है, जैसे कि आपको डिस्प्ले पे दिख रही होगी एक जेयूटी बोर्ड कॉपी के नाम से चालान कॉपी है। ये क्या होता है, ये तीन तरह का कॉपी होता है, एक जेयूटी बोर्ड कॉपी, एक स्टूडेंट कॉपी और एक बैंक कॉपी होता है। इसके ऊपर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और इस चालान को आपको प्राप्त करना है तो मेरे टेलीग्राम में जुड़ जाइएगा, वहाँ पे इसको हम अपलोड कर देंगे। इसमें फिल करना होता है आपका एग्जामिनेशन फ़ी के कोर्स में लिखा हुआ है, यहाँ लिखना है डिप्लोमा, फिर लिखना है फ़र्स्ट सेमेस्टर और बारह सौ रुपये। ठीक है, रजिस्ट्रेशन के कॉलम में देखिए मैंने कुछ नहीं लिखा है, आपको भी कुछ नहीं लिखना, अदर में भी कुछ नहीं लिखना। बारह सौ रुपये, ट्वेल्व हंड्रेड। एग्जामिनेशन में टिक मारना है, एग्जामिनेशन लिख देना है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी आपको कॉलेज से मिला है उसको यहाँ लिख देना है। ठीक है, और उसके बाद में आपको अपना नाम लिखना है, जैसे कि ये मेरा भाई का आकाश कुमार का है, उसका नाम लिखा हुआ है, उसका डेट ऑफ बर्थ लिखना है और मोबाइल नंबर किसका लिखना है तो जो स्टूडेंट है उसका मोबाइल नंबर लिख देना है। ट्रांजेक्शन आईडी या फिर यूटीआर आईडी, ये दोनों एक ही चीज़ होता है। इतना भरने के बाद में डिपॉजिट डेट लिखकर आपको अपना सिग्नेचर करके बैंक के पास जाना। और ये जो चीज़ दिख रहा है आपको, ये तीनों तीन कॉपी में, बैंक कॉपी में, आपका बोर्ड कॉपी में, स्टूडेंट कॉपी, तीनों में सेम चीज़ लिख देना है। यूटीआर नंबर आपको नहीं लिखना है, वो आपको बैंक वाले जब आपसे पैसा लेंगे बारह सौ रुपये और ये चालान कॉपी लेंगे तो वो अपना बैंक वाला कॉपी को काट के रख लेंगे, बाकी आपको दो कॉपी दे देंगे, स्टूडेंट कॉपी और बोर्ड कॉपी, और उसमें यूटीआर नंबर या ट्रांजेक्शन आईडी वो आपको लिख देंगे। उसके बाद में डायरेक्टली आपको कहाँ आना है, वेबसाइट पर आ जाना है। चालान कटवाने के बाद में कभी भी आप रोड पर या बैंक में बैठे बैठे फॉर्म मत भरिए, क्योंकि आपसे कुछ भी मिस्टेक होगा तो ये प्रॉब्लम हो सकता है। जैसे कि ये बैंक से जो मैं चालान कटवाई है, पंजाब नेशनल बैंक मधुपुर में है। अब हम लोग आ जाते हैं चालान यहाँ पर। ठीक है, आपको वेबसाइट वेबसाइट में दिखा देता हूँ किस तरह से फॉर्म को भरना है। जैसे कि आप लिखिएगा गूगल क्रोम में ज्ञान ज्योति 2.0, आपको सबसे ऊपर में जो दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद में कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा।
इस तरह का मिला। इसमें नीचे में लिखा हुआ है आपको click to fill exam form, यहाँ आप देख सकते हो सेकंड में लिखा हुआ है क्लिक टू एग्ज़ाम फॉर्म, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद में आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है। उसको लिखने के बाद में आपको अपने यहाँ सेमेस्टर सेलेक्ट करना है। देखिए अभी क्या हो रहा है कि काफ़ी सारे एग्ज़ाम फॉर्म भरवाया जा रहा है, आप देख सकते हो कहाँ कहाँ भरवाया जा रहा है। Ft Semester MBA का, Ft Semester MCA का, Ft Semester MTech का, एट सेमेस्टर डिग्री का, Ft Semester डिप्लोमा का। तो आपको अपना डिप्लोमा पे ध्यान देना है और आपको अपना डिप्लोमा का भरना है, ठीक है। तो यहाँ रजिस्ट्रेशन नंबर लिख लीजिएगा। चलिए मैं एक इंडिविजुअल बना कर दिखा देता हूँ किसी बच्चा का लिख कर, ठीक है। मैं आपके लिए एग्ज़ाम का जो फॉर्म का रजिस्ट्रेशन नंबर होता है इसको मैं फेक लिखा हूँ ताकि आप सभी समझ सकें। देखिए जब आप लिखिएगा तो आपका जो ओरिजिनल डिटेल्स, जैसे आप फ़र्स्ट सेमेस्टर में पढ़ाई कर रहे हो, आपका नाम क्या हुआ, आपका फादर्स नेम क्या हुआ, ये चीज़ और फ़ोटो आपका ये ऑलरेडी पहले से जमा रहेगा। इसमें आपको कोई तरह का छेड़छाड़ नहीं करना है ना, वो होगा भी नहीं अगर आप करना भी चाहो। आपको बेसिकली भरना क्या होगा, आपको भरना होगा बैंक ने, मतलब आपने किस जगह से अपना चालान को कटवाया, यहाँ पे और यूटीआर नंबर जो आपको मिलेगा चालान में उसको भरना है, चालान का डेट सेलेक्ट यहाँ से करना है और कितना रुपया भरे उसको भरना है। इसके बाद में आपको चेक करना है कि जो नीचे में थ्योरी पेपर, प्रैक्टिकल्स पेपर और आपका सेशनल पेपर जो है यहाँ ब्लू टिक है कि नहीं। अगर ये ब्लू टिक नहीं होता है तो आपको मतलब अब उस सब्जेक्ट में आपका बैक लग जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक टिक नहीं होता है, यहाँ एक टिक नहीं होता, यहाँ एक टिक नहीं होता, क्या कीजिएगा आप, आप इसको टिक करके ब्लू ब्लू कर दीजिएगा और अपना डिटेल्स भर के आप आगे कंटिन्यू कीजिएगा। चलिए मैं भर के दिखा देता हूँ झूठ मूठ का। नाम मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कुंदन कुमार, कुंदन कुमार, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे बैंक नेम लिख देता हूँ मैं पंजाब नेशनल बैंक, कहाँ पे था तो मधुपुर में। मेरा जहाँ बैंक, जिस बैंक से मैं कटवाया उसका नाम लिख देता हूँ, चलान यूटीआर नंबर। चलिए कुछ नंबर मुझे मिला होगा वो लिख देता हूँ। डेट में सेलेक्ट करा यहाँ पे कैलेंडर पे की, जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपको आज का डेट दिख जाएगा। ये प्रॉब्लम हो रहा है वेबसाइट में, दिख जाएगा। अमाउंट लिख दूँगा बारह सौ रुपये और यहाँ पे नीचे में कर दूँगा प्रीव्यू, मतलब प्रीव्यू एक बार चेक करने का ऑप्शन आएगा, कहीं आपसे कुछ मिस्टेक तो नहीं हुआ। उसके बाद उसको सबमिट कीजिएगा, नीचे प्रिंट का ऑप्शन आएगा, उसको प्रिंट का आपको प्रिंट कर लेना है और अपना चालान कॉपी और साथ में इसका Form Fillup को आपको अपना कॉलेज में दे देना है सिग्नेचर करके। आपका फॉर्म का जो भरने का काम था वो आपके द्वारा ख़त्म हो गया। उसके बाद कॉलेज वाले वेरिफिकेशन करेगा, उसके बाद वो डन कर देगा। उसके बाद क्या होगा कि आपका एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड आपका कब आएगा तो आपका जो एग्ज़ाम है आपका उस एग्ज़ाम से पहले आपका एडमिट कार्ड आपको मिल जाएगा। कहाँ से मिलेगा? तो एडमिट कार्ड आपको ऑनलाइन नहीं मिलेगा, बल्कि आपके कॉलेज के द्वारा आपको उसमें सिग्नेचर करवाना है प्रिंसिपल सर का, तब वो एडमिट कार्ड का अहमियत होता, तब आप सेंटर पे अलाउ रहेगा और एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो एडमिट कार्ड एग्ज़ाम आपको कॉलेज से मिलेगा। उसके बाद एग्ज़ाम फॉर्म को भरिए और अपने पढ़ाई में लग जाइए, ठीक है। ये आपके लिए नोटिस था। आशा और उम्मीद है कि आपको कुछ समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने ग्रुप में शेयर कीजिए और सब तक पहुँचाइए, ताकि किन्हीं से कुछ मिस्टेक ना हो। और अगर किन्हीं का मिस्टेक हो चुका है तो वो अपने कॉलेज के एचओडी या प्रिंसिपल सर से बात कर सकते हैं, वो आपके मिस्टेक्स को सुधार सकते हैं। मिलते हैं अगले अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।